कि हैं लो दोस्तों मैं सुजीत क्मार एडवांस एड़्स एड़्स ट्रेनिंग आइप टेख्शन स्कूल से आपका स्वागत करता हुमारे इस वीडियो टिक्टोरियल में जहां सीखते हैं कम्प्लीट एडवांस एड़्स एड़्स आज हम बात करेंगे लुक आप वैलू फॉर्मिला ओभी पावर बी बियाई के अंदर लुक आप वैलू फॉर्मॉला कैसे इस्तमाल किया जाता है और क्यों इस्तमाल किया जाता है चलिए इसके बारे में बात करते हैं सबसे पहले हम डेटा लेकर आते हैं मार डेटा एक राइब के अंदर में यह द्राइब के अंदर टी नाम का डेटा है कि इसे में दो शीट है डेटा एंद पॉस इन दोनों शीटों में आप से लोड कर दिया है है अब दिखेगा कि यह दो टेबल हमाँ पास बने है कोर्स का है और यह हमारे टीटा का है तो आप देख पा रहे हैं यहां पे आपके सामने में हैं सिपी है कोर्स के वांट इमांट है हमाँन सरका कोड़र में हमारे पास नेम तो ही यूनिक है और यहां पे मारपी है और यहां पे अंदर लाना चाहते हैं अपने अपने इसके लिए आ और यहां पर को पर करेंगे और यहां कि नीओ को लूप यहां पर लगा रहे हैं लुकप वैलो में किसको लुक अप करना है कौन सा कॉलम रिजल्ट का चाहिए कि तरह नहीं कि लुक उप डलु टेबल एरिया नहीं रिजल्ट कौन सा कच चाहिए तो मुझे चाहिए कौर्स के अंदर जो हमारा MRB है हो जाएगी अब यहां में बोलता है सर्च कॉलर कि किसके अंदर सर्च करना है और सर्च वैलू किया है किसको वैल सर्च करना है तो हमने यहां पर बोल दिया अब ध्यान से एक वार समझें सबसे पहला जो आपका आया वह आया डिजल्ट कि किस तो मुझे यहां पॉर्च के अंदर में हमें सब्सक्राइब करना है और इसके अंदर क्या सब्सक्राइब करना है और ध्यान देखिए जो भी हम आप टाइप किया है आप स्लैक्ट कीजिएगा और बताऊंगा एक और इसके में यहां पर वेबसाइट लाना चाहता है यहां पर मैंने लगाया फॉर्मूला लुकाफ बैलू का लुकाफ यूप मैनूल नहीं लिखना है पर प्रिमेंद्रेटी समें करेंगे और यहां पर यहां पर website को search करना तो यहां पर मुझे website manually नहीं लिखना है ताइब से select करना है फिर search column इसमें होगा तो हमने search columns जह है इसमें c name दिया और यहां पर हमने बोला data data के अंदर हमारा जो course है उसको search करेगा और यहां आपके result लेंटार और इस तरह से हम लुकब करते हैं ते मसं के अंदर में इस थन्थि 2 पिरेंगे तो बहांक रखेंगा यहां पूर यह वैलूरो आपका पावर के अंदरは पिके कि एंट एंट सेफ़ करे एंट सब्सक्राइस के एंट है